हेलो एवरीवन, ढेर सारे प्यार मोहब्बत के साथ स्वागत करते हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Pyarsepadho में। तो दोस्तों, आज किस वीडियो में हम लोग class tenth social science history chapter number six शहरीकरण एवं शहरीजीवन, इस चैप्टर से जितने भी प्रीवियस पेपर में पूछे गए objective question है सारे के सारे इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। तो इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट ज़रूर देखना, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। अगर आपने इस चैप्टर को सही से पढ़ रखा होगा तो आप कई सारे क्वेश्चन का आंसर सही से दे पाएंगे। अगर नहीं भी पढ़े हैं तो कोई बात नहीं, फिर ये वीडियो को देखिए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की घोषणा किस संस्था ने की। यह क्वेश्चन 2023 के फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की घोषणा किस संस्था ने की। आपके ऑप्शन है अंतर्राष्ट्रीय महिला आयोग, ऑप्शन बी में है संयुक्त राष्ट्र संघ, ऑप्शन सी है यूरोपीय संघ, या फिर ऑप्शन डी आसियान। तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, फटाफट बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, संयुक्त राष्ट्र संघ के संस्था ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की घोषणा की, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन पढ़ते हैं। किस आयोग या कमेटी बोल सकते हैं, किस आयोग या कमेटी ने सतत पोषणीय विकास की अवधारणा प्रस्तुत की? ऑप्शन ए ब्रुंटलैंड आयोग, option B Bretton Woods committee, option C Simon आयोग, या फिर ऑप्शन डी जेनेवा आयोग। तो क्या होगा करेक्ट आंसर? टू नंबर का correct answer option C Simon आयोग। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री पढ़ते हैं। कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर कर आया? आपका ऑप्शन है उद्योगपति वर्ग, ऑप्शन बी पूंजीपति वर्ग, ऑप्शन सी श्रमिक वर्ग, या फिर ऑप्शन डी मध्यम वर्ग। तो थ्री का आंसर हो जाएगा करेक्ट मध्यम वर्ग, ठीक है। क्या होगा? मध्यम वर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूंजीपति वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोषण हुआ? पूंजीपति वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोषण हुआ? ऑप्शन ए श्रमिक वर्ग का, ऑप्शन बी मध्यम वर्ग का, ऑप्शन सी कृषक वर्ग का, या फिर ऑप्शन डी सभी वर्ग का। तो फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए श्रमिक वर्ग का, ठीक है। नेक्स्ट फाइव नंबर में है कि 1810 से 1880 ईस्वी तक लंदन की आबादी 10 लाख से बढ़कर कहाँ तक पहुंची? 1810 ईस्वी से 1880 ईस्वी तक लंदन की आबादी 10 लाख से बढ़कर कहाँ तक पहुंची पहुंची? ऑप्शन ए है 20 लाख, ऑप्शन बी 30 लाख, ऑप्शन सी 40 लाख, या फिर ऑप्शन डी 50 लाख। तो फाइव नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 40 लाख। नेक्स्ट है सिक्स नंबर में, आधुनिक काल से पूर्व शहरों की स्थापना के महत्वपूर्ण आधार थे। आधुनिक काल से पूर्व शहरों की स्थापना के महत्वपूर्ण आधार थे। ऑप्शन ए व्यापार, ऑप्शन बी धर्म, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो सिक्स नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ए और बी दोनों।
चलिए सेवन नंबर पढ़ते हैं। आधुनिक शहर के उदय का इतिहास लगभग पुराना है। आधुनिक शहर के उदय का इतिहास लगभग पुराना है। ऑप्शन ए सौ वर्ष, ऑप्शन बी दो सौ वर्ष, ऑप्शन सी चार सौ वर्ष या फिर ऑप्शन डी आठ सौ वर्ष। तो सात नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दो सौ वर्ष पुराना है, ठीक है। नेक्स्ट है एट नंबर में सामंती व्यवस्था से हटकर किस प्रकार की शहरी व्यवस्था की प्रवृत्ति बढ़ी? सामंती व्यवस्था से हटकर किस प्रकार की शहरी व्यवस्था की प्रवृत्ति बढ़ी? ऑप्शन ए प्रगतिशील प्रवृत्ति, ऑप्शन बी आक्रामक प्रवृत्ति, ऑप्शन सी रूढ़िवादी प्रवृत्ति या फिर ऑप्शन डी शोषणकारी प्रवृत्ति। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आठ नंबर का ऑप्शन ए प्रगतिशील प्रवृत्ति, ठीक है। नेक्स्ट है, शहर को आधुनिक व्यक्ति का किस प्रकार का क्षेत्र माना जाता है? शहर को आधुनिक व्यक्ति का किस प्रकार का क्षेत्र माना जाता है? ऑप्शन ए सीमित क्षेत्र, ऑप्शन बी प्रभाव क्षेत्र, ऑप्शन सी विस्तृत क्षेत्र या फिर ऑप्शन डी उपयुक्त में से सभी। तो नाइन नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इज करेक्ट, प्रभाव क्षेत्र। ओके, नेक्स्ट है दस में अस्थायी कृषि के प्रभाव से कैसा जमाव संभव हुआ? अस्थायी कृषि के प्रभाव से कैसा जमाव संभव हुआ? ऑप्शन ए संपत्ति, ऑप्शन बी ज्ञान, ऑप्शन सी शांति, ऑप्शन डी बहुमूल्य का धातु। तो दस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए संपत्ति, ठीक है। एक प्रतियोगी एवं उद्यमी प्रवृत्ति से प्रेरित किस प्रकार की अर्थव्यवस्था लागू की गई? एक प्रतियोगी एवं उद्यमी प्रवृत्ति से प्रेरित किस प्रकार की अर्थव्यवस्था लागू की गई? ऑप्शन ए जीवन निर्वाह अर्थव्यवस्था, ऑप्शन बी मुद्रा प्रधान अर्थव्यवस्था, ऑप्शन सी शिथिल अर्थव्यवस्था या ऑप्शन डी उपयुक्त में से सभी। तो ग्यारह का करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी मुद्रा प्रधान अर्थव्यवस्था। नेक्स्ट है ट्वेल्व में आधुनिक काल में औद्योगिकरण ने किसके स्वरूप को गहन रूप से प्रभावित किया? आधुनिक काल में औद्योगिकरण किसके औद्योगिकरण ने किसके स्वरूप को गहन रूप से प्रभावित किया? ऑप्शन ए ग्रामीकरण ग्रामीणकरण, ऑप्शन डी शहरीकरण, ऑप्शन सी कस्बों या ऑप्शन डी बंदरगाहों। तो बारह का करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी शहरीकरण। ओके, नेक्स्ट है भारत में पहली बार धुआं निरोधक कानून किस नगर में बनाया गया? भारत में पहली बार धुआं निरोधक कानून किस नगर में बनाया गया? ऑप्शन ए मुंबई में, ऑप्शन बी कोलकाता में, ऑप्शन सी दिल्ली में, ऑप्शन डी चेन्नई में। तो तेरह नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कोलकाता। अगला क्वेश्चन है कि पटना का नाम अजीमाबाद कब हुआ? पटना का नाम अजीमाबाद कब हुआ? ऑप्शन ए पंद्रहवीं शताब्दी में, ऑप्शन बी सोलहवीं शताब्दी में, ऑप्शन सी सत्रहवीं शताब्दी में या फिर ऑप्शन डी अठारहवीं शताब्दी में। तो फोर्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अठारहवीं शताब्दी में पटना का नाम अजीमाबाद हुआ, ठीक है, हुआ था। नेक्स्ट है फिफ्टीन में आर्थिक तथा प्रशासनिक संदर्भ में ग्रामीण एवं नगरीय व्यवस्था के आधार हैं। आर्थिक तथा प्रशासनिक संदर्भ में ग्रामीण एवं नगरीय व्यवस्था के आधार हैं। ऑप्शन ए जनसंख्या का घनत्व, ऑप्शन बी कृषि आधारित आर्थिक क्रियाओं का अनुपात, ऑप्शन सी क और ख दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
तो फिफ्टीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, क और ख दोनों, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि आधुनिक Bihar राज्य किस वर्ष अस्तित्व में आया? आधुनिक Bihar राज्य किस वर्ष अस्तित्व में आया? ऑप्शन ए उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ बारह ईस्वी में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ पैंतीस में, या फिर ऑप्शन डी दो हज़ार ईस्वी में। तो सिक्सटीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ पैंतीस में आधुनिक Bihar राज्य अस्तित्व में आया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गंज कहाँ जाता है? गंज कहा जाता है, सॉरी कहाँ नहीं, गंज कहा जाता है एक छोटे कस्बे को, एक छोटे अस्थायी बाजार को, एक ग्रामीण अंचल को, या फिर एक इनमें से किसी को भी नहीं। तो सत्रह का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गंज कहा जाता है एक छोटे अस्थाई, एक छोटे अस्थाई बाजार को। अगला क्वेश्चन है, लीड्स निम्न में कहाँ स्थित है? लीड्स निम्न में से कहाँ स्थित है? फ्रांस में, इटली में, इंग्लैंड में या फिर रूस में। तो एटीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इंग्लैंड में। ओके, नाइनटीन में एक मैनचेस्टर नामक औद्योगिक शहर किस शताब्दी के अंत में स्थापित हुआ? ऑप्शन ए सोलहवीं शताब्दी के अंत में, ऑप्शन बी सत्रहवीं शताब्दी में, ऑप्शन सी अठारहवीं शताब्दी में, या फिर डी उन्नीसवीं शताब्दी में। तो उन्नीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अठारहवीं शताब्दी में। अगला क्वेश्चन है, Bihar बंगाल से कब अलग हुआ? Bihar बंगाल से कब अलग हुआ? ऑप्शन ए उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ सत्रह में, या फिर ऑप्शन डी उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। तो बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में Bihar बंगाल से अलग हुआ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, लंदन में गार्डन सिटी की योजना किसने बनाई? लंदन में गार्डन सिटी की योजना किसने बनाई? ऑप्शन ए रेमंड अनवीन ने, ऑप्शन बी बेरी पार्कर ने, ऑप्शन सी एबेंजर हावर्ड ने, या फिर ऑप्शन डी विलियम हॉर्नबी ने। तो ट्वेंटी टू का, सॉरी हम इक्कीस का पढ़ रहे थे ना, हम्म। लंदन में गार्डन सिटी योजना किसने बनाई? ऑप्शन ए रेमंड अनवीन ने, ऑप्शन बी बेरी पार्कर ने, ऑप्शन सी एबेंजर हावर्ड ने, ऑप्शन डी विलियम हॉर्नबी ने। तो ट्वेंटी वन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option C, option C Ebenezer Howard ने लंदन में गार्डन सिटी की योजना बनाई, ठीक है। नेक्स्ट है, सीधी लकीरों का अतीला किसे कहा गया है? सीधी लकीरों का अतीला आ, किसे कहा गया है? बैरोन हॉसमन को, option C B Raymond Unwin को, ऑप्शन सी एबेनेजर हावर्ड को, या ऑप्शन डी विलियम हॉर्नबी को। तो ट्वेंटी टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रेमंड अनवीन को सीधी लकीरों का अतीला कहा गया, ठीक है। ट्वेंटी थ्री में है, बम्बई किस वर्ष बम्बई प्रेसिडेंसी की राजधानी बनाई गई? बम्बई किस वर्ष बम्बई प्रेसिडेंसी की राजधानी बनाई गई? ऑप्शन ए उन्नीस सौ इकसठ में, उन्नीस सौ बी सॉरी ऑप्शन बी उन्नीस सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में, ऑप्शन सी अठारह सौ इक्यावन उन्नीस में, या फिर ऑप्शन डी अठारह उन्नीस सौ बारह में। तो तेईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अठारह सौ उन्नीस ईस्वी में बम्बई बम्बई प्रेसिडेंसी की राजधानी बनाई गई।
अगला क्वेश्चन है, city of Bombay improvement trust की स्थापना किस वर्ष हुई? City of Bombay improvement trust की स्थापना किस वर्ष हुई? ऑप्शन ए अठारह सौ उन्नीस ईस्वी में, अठारह सौ साठ में, अठारह सौ अंठानवे में या फिर अठारह उन्नीस सौ पाँच में। तो ट्वेंटी फोर का अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bihar का विभाजन कर अलग झारखंड राज्य कब बना? पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ अंठानवे को, पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे को, पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी में, पंद्रह नवंबर दो हज़ार एक में। तो पच्चीस का करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है कि लंदन में भूमिगत रेल किस वर्ष प्रारंभ हुआ? लंदन में भूमिगत रेल किस वर्ष प्रारंभ हुआ? ऑप्शन ए सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में, ऑप्शन बी सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में, ऑप्शन सी अठारह सौ इकसठ ईस्वी में या फिर अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में। तो ट्वेंटी सिक्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में। नेक्स्ट सत्ताईस में है, मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र की यात्रा किसके शासनकाल में की थी? मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र की यात्रा किसके शासनकाल में की थी? चंद्रगुप्त प्रथम, हर्षवर्धन, अजातशत्रु या चंद्रगुप्त मौर्य। तो सत्ताईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पे मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र यात्रा की थी। नेक्स्ट है, पाटलिपुत्र किसके समय में राजधानी बनी? पाटलिपुत्र किसके समय में राजधानी बनी? अशोक, उदयन, अजातशत्रु या चंद्रगुप्त मौर्य। तो अट्ठाईस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, उदयन के शासनकाल में पाटलिपुत्र राजधानी बनी। ठीक है, अगला उनतीस में है, अंग्रेजी, अंग्रेज यात्री राल्फ फिच ने पटना की यात्रा किस वर्ष की थी? अंग्रेज यात्री राल्फ फिच ने पटना की यात्रा किस वर्ष की थी? अठारह सौ चौवन में, अठारह सौ पंद्रह में, अठारह सौ छप्पन में या फिर अठारह सौ सत्तावन में। तो उनतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अठारह सौ छप्पन ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, इंग्लैंड में चार चार्चिस्ट चर्चिस्ट आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? ऑप्शन ए अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में, ऑप्शन बी अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में, ऑप्शन सी अठारह सौ अंठावन ईस्वी में या फिर ऑप्शन डी अठारह सौ पैंसठ में। तो थर्टी का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, पटना के गोलघर का निर्माण कब हुआ था? सत्रह सौ छियासी में, सत्रह सौ सतासी में, सत्रह सौ अट्ठासी में या फिर सत्रह सौ नवासी में। तो थर्टी वन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सत्रह सौ छियासी ईस्वी में पटना के गोलघर का निर्माण हुआ। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटेन के किस राजा ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बम्बई दिया था? ब्रिटेन के किस राजा ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बम्बई दिया था? ऑप्शन ए चार्ल्स द्वितीय ने, ऑप्शन बी जेम्स प्रथम ने, ऑप्शन सी चार्ल्स प्रथम ने, ऑप्शन डी जेम्स द्वितीय ने। तो थर्टी टू का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चार्ल्स द्वितीय ने। अगला क्वेश्चन है, गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? लाहौर में, अमृतसर में, पटना में या फिर लखनऊ में? तो option C is correct, Patna में। ओके, अगला क्वेश्चन है, पटना का पुराना नाम क्या था? अजीमाबाद, पाटलिपुत्र, कुसुमपुर, उपयुक्त में से सभी। तो थर्टी फोर का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, ये सभी पुराने ही नाम है, अजीमाबाद, पाटलिपुत्र, कुसु-, कुसुमपुर। ठीक है, उसके बाद थर्टी फाइव में इंडिका किसकी रचना है?
थर्टी फाइव में इंडिका किसकी रचना है? हैंसॉन, फाहियान, मेगास्थनीज या फिर इबन बतूता। तो थर्टी फाइव का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मेगास्थनीज। अगला क्वेश्चन है, तारीख दाऊदी किसकी रचना है? Option A Ibn Battuta, option B Khwaja Niamatullah, option C Abdullah और ऑप्शन डी याहिया बिन अहमद। तो थर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अब्दुल्ला। अगला क्वेश्चन है, गुप्तकालीन आरोग्य विहार, आरोग्य विहार का प्रमाण कहाँ से मिला है? ऑप्शन ए बोधगया, वैशाली, राजगृह या फिर कुम्हार पटना, कुम्हार पटना। तो थर्टी सेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कुम्हार पटना से मिला है। ठीक है, अगला क्वेश्चन अड़तीस में आधुनिक शहरों का उदय सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? Option A England, Germany, France या फिर रूस। तो थर्टी एट का करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए इंग्लैंड से। अगला क्वेश्चन है, शहरी सभ्यता ने कौन सी भावना को उत्पन्न किया? समाजवाद, व्यक्तिवाद, समूहवाद या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो उनचालीस का करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी व्यक्तिवाद। ऑप्शन बी is correct होगा। उसके बाद चालीस में अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में धुआं निरोधक कानून कहाँ लागू किया? मुंबई में, कोलकाता में, लंदन में या फिर पेरिस में। तो फोर्टी का करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी कोलकाता में। नेक्स्ट है, उड़ीसा Bihar से कब अलग हुआ था? उन्नीस सौ बत्तीस ईस्वी में, उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में, उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में या फिर ऑप्शन डी उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। तो फोर्टी वन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। सिंगापुर कब स्वतंत्र राष्ट्र बना? उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में, उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में, उन्नीस सौ इकहत्तर में या फिर उन्नीस सौ पचहत्तर में। तो सिंगापुर कब राष्ट्र स्वतंत्र राष्ट्र बना? तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी इज करेक्ट, उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में सिंगापुर स्वतंत्र राष्ट्र बना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के का कौन सा फिल्म है? दादा साहेब फाल्के का कौन सा फिल्म है? Option A Raja Harishchandra, option B Milan, option C Neelkamal या फिर ऑप्शन डी झांसी की रानी। तो फोर्टी थ्री का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राजा हरिश्चंद्र जो मूवी है वो दादा साहेब फाल्के के हैं। ठीक है, अगला है, जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ होता है? जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ होता है? ऑप्शन ए ग्राम, ऑप्शन बी कस्बा, सी नगर, डी महानगर। तो फोर्टी फोर का करेक्ट आंसर ऑप्शन डी महानगर में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, जिगुरत कहाँ बनवाए गए? जिगुरत कहाँ बनवाए गए? ऑप्शन ए यूनान में, बी रोम में, सी सुमेर में और डी असीरिया में। तो पैंतालीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा सुमेर में। अगला क्वेश्चन है, भारत आने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? डच, ब्रिटिश, पुर्तगाली या फ्रांसीसी? तो फोर्टी सिक्स का करेक्ट हो जाएगा पुर्तगाल जो थे वो पहले भारत में आने वाले व्यापारी थे। अगला क्वेश्चन है, लंदन में अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा कब लागू हुई? ऑप्शन ए अठारह सौ पचास ईस्वी में, ऑप्शन बी अठारह सौ पचपन में, ऑप्शन सी अठारह सौ साठ में, ऑप्शन डी अठारह सौ सत्तर में। तो फोर्टी सेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अठारह सौ सत्तर में। ठीक है, तो हम लोगों ने इस चैप्टर से टोटल फोर्टी सेवन क्वेश्चन जो प्रीवियस पेपर में पूछे गए थे उन्हें रिवीजन करा। ठीक है ना, तो आपने जितना भी सही किया फोर्टी सेवन में आपका कितना सही हुआ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all, thank you so much.